सबको जय मसीह की। आज फिर एक बार हम वचन से मनन करेंगे और मैं आपसे शेयर करना चाहती हूँ कि मुझे नव वर्ष में मुझे नीति वचन चार मिला, जो मैंने कुछ आयतें ही नहीं, फिर मैंने पूरे अध्याय को ये नीचे बाईस, तेईस, चौबीस, पच्चीस जब देखते तो बहुत सुंदर वचनों से बातचीत करी प्रभु ने। और चौथे अध्याय को मैंने अपने लिए चुना कि परमेश्वर ने मुझे ये वचन दिया है। मैं पढ़ना चाहूँगी ताकि आप भी आशीषित हो। हे मेरे पुत्रों, पिता की शिक्षा सुनो और समझ प्राप्त करने में मन लगाओ, क्योंकि मैंने तुमको उसके उत्तम शिक्षा दी है। मेरी शिक्षा को ना छोड़ो। देखो, मैं भी अपने पिता का पुत्र था और अपने माता का अकेला दुलारा था, और मेरा पिता मुझे यह कहकर सिखाता था, तेरा मन मेरे वचन पर लगा रहे, तू मेरी आज्ञाओं का पालन कर, तब जीवित रहेगा। बुद्धि को प्राप्त कर, समझ को भी प्राप्त कर, उनको ना भूलना, न मेरी बातों को छोड़ना। बुद्धि को न छोड़, वह तेरी रक्षा करेगी, उससे प्रीति रख, वह तेरा पहरा देगी। बुद्धि श्रेष्ठ है, इसलिए उसकी प्राप्ति के लिए यत्न कर। जो कुछ प्राप्त करे उसे प्राप्त तो कर, परंतु समझ प्राप्ति का यत्न घटने न पाए। उसको बढ़ाई, उसकी बड़ाई कर, वह तुझको बढ़ाएगी। जब तू उससे लिपट जाए तब वह तेरी महिमा करेगी। वह तेरे सिर पर शोभायमान भूषण बांधेगी और तुझे सुंदर मुकुट देगी। हे मेरे पुत्र, मेरी बातें सुनकर ग्रहण कर, तब तू बहुत वर्ष तक जीवित रहेगा। मैंने तुझे बुद्धि का मार्ग बताया और सीधाई के पथ पर चलाया है। चलने में तुझे रोक टोक न होगी और चाहे तू दौड़े तो भी ठोकर न खाएगा। शिक्षा को पकड़े रहे, उसे छोड़ न दे, उसी की रक्षा कर, क्योंकि वही तेरा जीवन है। दुष्टों की राह में पाँव न धरना और न बुरे लोगों के मार्ग में चलना, उसे छोड़ दे, उसके पास भी न जाना, उसके निकट से मुड़कर आगे बढ़ जा, क्योंकि दुष्ट लोग यदि बुराई ना करें तो उनको नींद नहीं आती, और जब तक वे किसी को ठोकर न खिलाएं तब तक उन्हें नींद नहीं आती। वे तो दुष्टता से कमाई हुई रोटी खाते और उपद्रव के द्वारा पाया हुआ दाख मधु पीते हैं, परंतु धर्मियों को धर्मियों की चाल उस चमकती हुई ज्योति के समान है जिसका प्रकाश दोपहर तक अधिक और अधिक बढ़ता रहता है। दुष्टों का मार्ग घोर अंधकार में है, वे नहीं जानते कि वे किससे ठोकर खाते हैं। हे मेरे पुत्र, मेरे वचन ध्यान करके सुन और अपना कान मेरी बातों पर लगा। इनको अपनी आंखों की ओट ना होने दे, वरन अपने मन में धारण कर, क्योंकि जिनको वे प्राप्त होती हुए उसके जीवित रहने का और उनके सारे शरीर के चंगे रहने का कारण होते हैं। सबसे अधिक अपने मन की रक्षा कर, क्योंकि जीवन का मूल स्रोत वही है। टेढ़ी बात अपने मुंह से मत बोल और चालबाजी की बातें कहना तुझसे दूर रहे। तेरी आंखें सामने की ओर लगी रहें और तेरी पलकें आगे की ओर खुली रहें। अपने पांव धरने के लिए मार्ग को समथर कर और तेरे सब मार्ग ठीक रहे।
तो न तो दाहिनी ओर मुड़ना और न बाईं ओर, और अपने पाँव को बुराई के मार्ग पर चलने से हटा ले। परमेश्वर वचनों के पढ़े सुने जाने पर आशीष। इन वचनों में बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस हैं, बहुत सारी आशीष ये भी है कि अगर तू ऐसा करता है तो तू जीवित रहेगा, मेरी आज्ञाओं का पालन कर तब तू जीवित रहेगा। और यहाँ लिखा है, मेरे वचन पर ध्यान करके सुन, मेरी बातों में कान लगा, अपनी आँखों की ओट ना होने दे। फिर क्या होगा, इससे ये जो वचन जिसको प्राप्त होते हैं उसके जीवित रहने का, उसके सारे शरीर के चंगे रहने का कारण होते हैं। सबसे अधिक अपने मन की रक्षा कर, क्योंकि जीवन का मूल स्रोत वही है। इसे समझ आता है कि परमेश्वर आज चाह रहा है, मुझे और आपसे यही कहना चाह रहा है कि मेरे बेटों, मेरी बेटियों, तुम वचन पर कान लगाओ, वचन पर मन लगाओ और मन को सुरक्षा कर सकते हो तो वो वचन ही के द्वारा। इसी को जब मानने से इनकी आज्ञा पालन करना है परमेश्वर का, तब आप दीर्घायु होंगे। सबको नया वर्ष आता है, सोचते हैं हमको और अधिक बहुत सारे नए वर्ष हमारे जुड़ते जाए जीवन में, हमें दीर्घायु मिले। तो ये है कि परमेश्वर का वचन कहता है, जैसे यहोशू एक आठ नौ में भी हम पढ़ते कि व्यवस्था की यह पुस्तक तेरे चित्त से ना उतरने पाए, दिन रात इस पर ध्यान किए रहना, तब तू सफल होगा। ये वचन जो है, वचन हमारे जीवन में बहुत आज से मायने रखना चाहिए, इग्नोर नहीं करना चाहिए। कोई और बुक पढ़ूंगा, ये देखना है वो देखना, नहीं। हमें कुछ कितना भी हम कुछ करते, लेकिन हमारे पास एक प्रार्थना की विधि और वचन की विधि होनी चाहिए, जहाँ पर हम वचन पढ़ना है। रोज चार अध्याय अगर हम पढ़ते हैं बाइबल में से, तो हमारा बाइबल एक साल में कंप्लीट हो जाता है, बशर्ते कि हम उसको समय देने वाले हो सके, परमेश्वर को प्रथम स्थान दे। यही वचन हमें सिखा रहा है कि मेरे पुत्र बातें सुनकर ग्रहण कर, इससे तू बहुत वर्ष तक जीवित रहेगा। हमें दीर्घायु चाहिए, हमें सक्सेस चाहिए, हमें चंगे होना है, हमारे क्या अब सबसे अधिक मन की रक्षा कर, ताकि इसमें जीवन का मूल स्रोत है ना। सारे शरीर के चंगे रहने के कारण क्या होता है, जिनको ये वचन मिलते हैं, इनमें से प्रोमिसेस है, इनमें कंडीशंस है, इसमें परमेश्वर आज्ञा मानने के लिए कहता है। तब प्रभु परमेश्वर मुझे और आपको आशीष दे इन वचनों के द्वारा, और आपको मदद करे। वचन को जब पढ़ने से पहले आप छोटी दुआ करें और कहें कि प्रभु जो मैं पढ़ूंगा इसे मुझे समझाइए। और पवित्र आत्मा जो परमेश्वर ने हमें सहायक के रूप में दिया, आपको और मुझको ये वचन समझने के लिए, बताने के लिए, इसमें से कीवर्ड्स कौन सी है, इसमें से मेरे लिए क्या मैसेज है। तो आज का मैसेज यही है कि वचन के ऊपर ध्यान लगाने के लिए मेरे बेटों मेरी बेटियों के लिए परमेश्वर कह रहा है, उसने हमें आपको आ, क्या बनाया, पुत्र बनाया। किस कब? जब हम उसके ऊपर विश्वास करते हैं। यूहन्ना एक बारह में जितनों ने उसको ग्रहण किया, जिसने ने उसको अपना उद्धार करता, उन सबको ये अधिकार है कि हम, मैं और आप क्या है, परमेश्वर के बेटे और बेटियों, बेटियों और बेटियों के लिए ये नीतिवचन चार <clears throat> जैसा मैंने पाया और मैंने बहुत आशीष पाई कि मुझे चंगा रहना है, मुझे दीर्घायु होना है, मुझे बुद्धिमान होना है, समझ के साथ जीवन जीना है और साथ ही साथ कि हर बुराई से मुझे दूर रहना है। ना किसी की मैं कंप्लेन करूँगा, ना ही मेरे जीवन में किसी बात की कंप्लेन होगी।
कंप्लेन करने वालों के अगेंस्ट में कुछ नहीं, दोष न लगा, नहीं तो तुझ पर भी दोष न लगाया जाए। हम ये जीवन पाक साफ पवित्रताई में बढ़ते जाएं, क्योंकि वो पवित्र लोगों के साथ आने वाला है, मुझे और आपको लेने आएगा, तब मैं और आप उसके साथ ऐसे ही आत्मीयता में चलेंगे। तो सचमुच वचन और कहता है कि जो कोई परमेश्वर की संगति में चलता है उसके साथ एक आत्मा हो जाता है, उस स्वर्गीय राजों को हमारे पर जाहिर करता है। परमेश्वर का धन्यवाद हो आज के वचन के लिए। प्रभु आपको मुझको आशीष दे। छोटी दुआ करके समाप्त करेंगे। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद यीशु राजा, हम आपके पास आते हैं सुंदर वचनों के लिए जो आपने मुझे दिया। ये वचन मैंने अपने प्रियजनों को जो मुझे यूट्यूब पर सुनेंगे प्रभु, उन सब पर ये आशीष का बायस हो। इनको इस वचनों के द्वारा आशीषमय जीवन मिले, दीर्घायु जीवन मिले, चंगाई मिले प्रभु जी। उनके जीवनों से हर बुराई दूर हो प्रभु जी, हर संकट दूर हो। उनको चौरस स्थान में रख प्रभु जी। उनको गाइड करने के लिए आपने कहा है कि तू ना दाएं मुड़ना ना बाएं मुड़ना, मैं तेरे <clears throat> पाँव पर बुराई से चलने से हटा लेना है, तब परमेश्वर हमारे संग संग चलेगा, क्योंकि मेरा और आपका मार्ग परमेश्वर के हाथ में है। उसने कहा कि ते, तेरा वचन मेरे पाँवों के लिए दीपक और उजियाला है। यस, इस वचन को हम लेकर चले तो हमारे जीवन में, हमारे राह में, हमारे हर प्लानिंग में कोई अंधकार नहीं होगा, कोई ऐसी असफलता नहीं होगी, क्योंकि परमेश्वर का वचन जब आप लेकर के चलते हैं तो सचमुच प्रभु मुझे और आपको आशीष देता है। आप सबको इस नए वर्ष में सचमुच प्रभु जी हर एक सुनने वाले पर आपकी आशीष को, हर एक की पुकार को सुना प्रभु जी, हर एक से बातचीत करना, ताकि लोग आपके ईमान में आए, आप पर विश्वास करके आपकी बेटी और बेटियां बनकर जो आप इस आज इस नीति वचन चार से आज्ञाएं दे रहे हैं, जो गूढ़ बातें बता रहे हैं प्रभु जी, उनके मनों का स्वामी आप हो जाइए। उन पर अपने आशीष दीजिए और उनको संभालिए। अपने उद्धारकर्ता मुझे यीशु के नाम से ही ये प्रार्थना मांग लेती हूँ, आमीन। ए हमारे बाप, आप जो आसमान पर हैं, आपका नाम पाक माना जाए, आपकी बादशाहत आए, आपकी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है ज़मीन पर भी पूरी हो। हमारी रोज़ की रोज़ी आज हम बख्श दीजिए। जिस तरह हम कसूरवारों को माफ़ करते हैं, आप भी हमारे कसूरों को माफ़ करें। हमें आजमाइश में न पड़ने दें, बल्कि बुराई से बचाएं, क्योंकि बादशाहत, कुदरत और जलाल हमेशा आपका है। आमीन, आमीन, आमीन। Thank you for watching. और जब आपको आशीष मिलती है तो इसे आगे शेयर कीजिएगा, लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा, ताकि जीवन में आपकी बढ़ोतरी हो। जैसे आप मेरे सब्सक्राइब बढ़ाएंगे, प्रभु आपके जीवन में हर आशीष बढ़ाएगा। प्रभु यीशु मसीह के नाम से आमीन, आमीन, आमीन।